वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हमको, आज हम आप लोगों को इसका Sunahari Dhoop का पार्ट पढ़ाएंगे पंद्रह। यही आपका अंतिम है, सिक्सटीन लेसन आपका नहीं आएगा एग्जाम में, है ना। हमने सिलेबस भेजा आपको, स्प्लिट अप सिलेबस भेज दिया है ना, तो देख लीजिएगा, उसमें सिक्सटीन लेसन नहीं आएगा, फिफ्टीन लेसन तक आएगा। हम्म, तो आज हम पहले इसकी रीडिंग करेंगे, फिर इसकी एक्सरसाइज करेंगे। सबसे पहले क्या करना है, पहले इसकी रीडिंग करना है। Abraham Lincoln अमेरिका के सोलहवें राष्ट्रपति थे। उनका जन्म एक गरीब परिवार में हुआ था। एक बार उन्होंने अपने बेटे के स्कूल प्रिंसिपल को एक पत्र लिखा था। यह पत्र अपना ऐतिहासिक महत्व रखता है। आओ पढ़ें। हम्म, पहले तो ये देखो पिक्चर बनी हुई है, पिक्चर दे रखी है, नाम दे रखे हैं। अब इनको मैच करना है कि कौन कौन सी पिक्चर किसकी है। जॉन एफ कैनेडी की कौन सी पिक्चर है, ये है ना, John F Kennedy. Doctor Rajendra Prasad की ये है। नेल्सन मंडेला की ये दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति थे, बहुत समाज सेवी थे। और ये Abraham Lincoln की तस्वीर है, ये अमेरिका के सोलहवें राष्ट्रपति थे। अच्छा, अब हम लोग रीडिंग करेंगे। एक पत्र है ये पत्र, हम्म, उन्होंने अपने बेटे के बेटे के स्कूल के प्रधानाचार्य को लिखा था, उन्होंने है प्रिंसिपल को लिखा था। तो देखो क्या लिखा उन्होंने, पढ़ते हैं। आदरणीय प्रधानाचार्य, हम लिखाते हैं ना जैसे एप्लीकेशन आप लोगों को प्रश्न पत्र लिखाते हैं, वैसे ही इन्होंने लिखा है। आदरणीय प्रधानाचार्य, सभी व्यक्ति न्यायप्रिय नहीं होते, न ही सब सच बोलते हैं। यह तो मेरा बेटा कभी यह तो मेरा बेटा कभी भी सीख लेगा, कहीं कभी ना कभी सीख ही लेगा। हर कोई यही सिखाता ना, झूठ बोलना पाप है, है हमेशा सही निर्णय लेना चाहिए। हम्म, पर उसे यह अवश्य सिखाएं कि अगर दुनिया में बदमाश लोग होते हैं तो अच्छे नेक इंसान भी होते हैं। उसको ये सिखाया जाए कि यदि गंदे लोग हैं तो अच्छे लोग भी होते हैं। अगर स्वार्थी राजनीतिज्ञ होते हैं तो जनता के हित में काम करने वाले देश प्रेमी भी होते हैं। उसे ये भी सिखाएं कि अगर दुश्मन होते हैं तो दोस्त भी होते हैं। मुझे पता है कि इसमें समय लगेगा, परंतु हो सके तो उसे यह ज़रूर सिखाएं कि मेहनत से कमाया एक पैसा भी बुरे कार्य से मिले पैसों से कहीं अधिक मूल्यवान होता है। देखो ये Abraham Lincoln का वो बना हुआ है। हम्म। तो कैसे मेहनत से कमाया एक पैसा भी बुरे कार्य से मिले पैसों से अधिक मूल्यवान होता है। उसे हारना सिखाएं और जीत में खुश होना भी सिखाएं। हो सके तो उसे राग द्वेष से दूर रखें। हाँ, उसको यदि कोई जीत जाता है, नहीं यदि हार जाता है तो उसके जीत में भी खुश होना सिखाएं और हार में भी खुश होना सिखाएं। हम्म, उसे राग द्वेष से, मतलब जलन से, ईर्ष्या से, इन सब से दूर रखें। उसे अपनी मुसीबतों का हंसकर सामना करना भी सिखाएं। हम्म, हंसकर सामना करना सिखाएँ। वह जल्दी ही यह सबक सीख ले कि बुराई को आसानी से काबू में किया जा सकता है। यदि संभव हो तो उसे किताबों की मनमोहक दुनिया में अवश्य ले जाएँ। साथ ही मतलब किताबों की मनमोहक दुनिया मतलब उसे किताब पढ़ने की आदत डालें। हम्म। उसे साथ साथ उसे प्रकृति की सुंदरता, जैसे नीले आसमान में उड़ते आज़ाद पंछी, Sunahari Dhoop में गुनगुनाती मधुमक्खियाँ और पहाड़ों की ढलानों पर खिलखिलाते जंगली फूलों की हँसी को भी निहार निहारने दें। स्कूल में उसे सिखाएँ कि नकल करके पास होने से फेल हो जाना बेहतर है है ना? नकल करके पास हो जाते हैं। ये Abraham Lincoln नहीं चाहते थे कि उनके बच्चा नकल करके पास हो, जबकि उससे अच्छा वो फेल हो जाए। चाहे सभी लोग उसे गलत कहें, परंतु वह अपने विचारों में पक्का विश्वास रखे और उन पर अडिग रहे। वह भले लोगों के साथ नेक व्यवहार करे और बुरे बुरे लोगों को सबक सिखाए। जब सब लोग भेड़ों जैसे एक रास्ते पर चल रहे हों तो उसमें भीड़ से अलग अपना नया मार्ग प्रशस्त करने की हिम्मत हो। इस तरह का बच्चा अपना बनवाना चाहते थे। उसे सिखाएँ कि वह हरेक की बात को धैर्यपूर्वक सुने, फिर उसे सत्य की कसौटी पर कसे और केवल अच्छाई को ही ग्रहण करे। सबकी बात सुने, हैं, सबकी बात सुने और लेकिन उनमें से फिर विचार करे उनकी बात सुनने के बाद, और जो सच हो, जो अच्छा हो, केवल उसे उसे ग्रहण करे, बाकी छोड़ दे। अगर हो सके तो उसे दुख में भी हंसने की सीख दें। इतना मजबूत बनाए कि अब कोई दुख भी है तो भी वो हंसे। उसे समझाएँ कि अगर रोना भी पड़े तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, है ना, रोने में क्या परेशानी है। वह आलोचकों को नज़रअंदाज करे और चाटुकारों से चाटुकारों से सावधान रहे। आलोचकों को नज़रअंदाज करे और चाटुकारों से सावधान रहे। चाटुकार मतलब जो चापलूसी करते हैं, हैं, जो लल्लू चप्पू करते हैं, उनसे सावधान रहे। वो सबसे ज़्यादा खतरनाक होते हैं। आलोचकों को जो बुराई करने वाले हैं, अपनी हर बात को काटने वाले हैं, उनको नज़रअंदाज करें, अनदेखा करें। वह अपने शरीर की ताकत के बलबूते पर भरपूर कमाई करे, परंतु अपनी आत्मा और अपने ईमान को कभी ना बेचे। खूब कमाई करे, खूब मेहनत करे, सब करे, लेकिन ऐसा नहीं कि किसी का, किसी को दुख पहुंचा करके खूब मेहनत करके कमाई कर रहे हैं, ऐसा कभी नहीं करे। कभी अपना ईमान नहीं बेचे। उसमें शक्ति हो कि चिल्लाती भीड़ के सामने भी खड़ा होकर अपने सत्य के लिए जूझता रहे। आप उसे तसल्ली से सिखाएँ, परंतु बहुत लाड़ प्यार में उसे बिगाड़ें नहीं।
तसल्ली से, आसानी से समझाएं उसे, लेकिन उसको बहुत बिगाड़ें नहीं। उसे हमेशा सीख, ऐसी ऐसी सीख दें कि मानव जाति उस पर असीम श्रद्धा, मानव जाति पर उसकी असीम श्रद्धा बनी रहे। ऐसी सीख दें कि मनुष्य जाति से विश्वास ना उठ जाए उसका, मनुष्य मनुष्य जाति पर वो विश्वास करता रहे। मैंने अपने पत्र में बहुत कुछ लिखा है, देखें इसमें से क्या क्या गलत करना संभव है। वैसे मेरा बेटा एक बहुत प्यारा और भला लड़का है। वैसे मेरा बच्चा बहुत अच्छा लड़का है। भवदीय Abraham Lincoln, भवदीय बोलता है ना भेजने वाले, Abraham Lincoln. तो Abraham Lincoln ने उनके प्रिंसिपल को, जिस स्कूल में बच्चा पढ़ता था, उनके प्रिंसिपल को ये पत्र लिखा था। ठीक है, तो ये रीडिंग हो गई। एक बार और रीडिंग आप लोग कर लीजिएगा। उसके बाद आपको एक्सरसाइज में क्या करना है, ये छोटी सी पिक्चर बनाना है, ये ये, ये छोटी सी बनाना है, बहुत ज़रूरी नहीं है, हाँ, यदि समय नहीं हो तो नहीं बनाएंगे। उसके बाद पार्ट पार्ट का नाम ज़रूर डालेंगे, डेट डालेंगे, डे डालेंगे और शब्दार्थ लिखेंगे। शब्दार्थ आपको मालूम है, शब्द अर्थ, फिर बीच में एक लाइन, शब्द स्वार्थी, अर्थ जो केवल अपना हित सोचे। ठीक है, मूल्यवान शब्द, कीमती अर्थ, इस तरह से आपको शब्दार्थ लिखने हैं। अध्यापक छात्रों को बताएं कि यह एक औपचारिक पत्र है। प्रधानाचार्य अध्यापक को औपचारिक पत्र लिखते समय ऊपर विद्यालय का नाम, पता, विषय भी दिया जाता है। दिया जाता है ना, हम बताते हैं ना आपको, जो आपको पत्र लेखन बताते हैं तो विद्यालय का नाम है, अपने जहाँ पर है वो, और विषय भी दिया था, विषय प्रार्थना, वो छुट्टी लेने के लिए हेतु ऐसे लिखाते हैं ना, वही जरूर लिखें। अनौपचारिक पत्र लिखते समय सबसे पहले भेजने वाला अपना पता लिखता है। ये वाले औपचारिक पत्र होते हैं और अनौपचारिक जो अपने घरों में लिखे जाते हैं, तो उसमें जब हम पत्र लिखते हैं तो पहले अपना पता लिखते हैं, अपना भेजने वाले का पता लिखा जाता है। तो ये शिक्षक के लिए संकेत दिया। अब हम करेंगे एक्सरसाइज। उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। Abraham Lincoln के अनुसार सभी व्यक्ति कैसे नहीं होते? लोभी, लालची, न्यायप्रिय। कैसे नहीं होते? सभी व्यक्ति लाल, लाल न्यायप्रिय नहीं होते, सभी व्यक्ति लालची भी नहीं होते, सभी व्यक्ति लोभी भी नहीं होते। लेकिन इसमें दिया गया Abraham Lincoln के अनुसार सभी व्यक्ति न्यायप्रिय भी नहीं होते, सभी लोग सही निर्णय देने वाले नहीं होते हैं, या जो जिनको सही निर्णय मिला होता है यदि उनके फेवर में पक्ष में नहीं गया तो वो भी उनको पसंद नहीं आता है, तो न्यायप्रिय नहीं इसमें लगाएंगे। Abraham Lincoln के अनुसार अगर दुनिया में स्वार्थी राजनीतिज्ञ हैं तो और भी हैं निर्भीक, देशप्रेमी, देशद्रोही।
यदि Abraham Lincoln के अनुसार अगर दुनिया में स्वार्थी राजनीतिज्ञ हैं तो और कौन भी है? देश प्रेमी। देश से स्वार्थी मतलब अपने मतलब की राजनीति करने वाले। तो ऐसे भी हैं जो देश देश से प्रेम करने वाले हैं, देश प्रेमी। ठीक है। Abraham Lincoln ने यह पत्र किसे लिखा? अपने भाई के शिक्षक को, अपने बेटे के प्रिंसिपल को, अपनी बेटी के शिक्षक को। किसको लिखा था? अपने बेटे के प्रिंसिपल को। ठीक है, तो इसका अर्थ होगा अपने, इसका होगा अपने बेटे के प्रिंसिपल। तो पहला न्यायप्रिय, दूसरा देश प्रेमी और तीसरा अपने बेटे के प्रिंसिपल को। ठीक है, अब क्वेश्चन आंसर लिखेंगे। पहले मौखिक क्वेश्चन आंसर जानते हैं आप लोग कैसे लिखे आते हैं, है ना। पहले प्रश्न वो लिखेंगे, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखें, फिर मौखिक लिखेंगे, फिर प्रश्न लिखेंगे। प्रश्न है पहला, Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को क्या सबक सिखाना चाहते थे? Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को क्या सबक सिखाना चाहते थे? यह देखो, यह है Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को सबक सिखाना चाहते थे। पेज नंबर 122 की पहली लाइन के सिखा, पहले प्रश्न में से लिखेंगे। Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को सबक सिखाना चाहते थे कि मेहनत से कमाया एक पैसा भी बुरे कार्य से मिले पैसों से कहीं अधिक मूल्यवान होता है। ठीक है, ये पहला हो गया उत्तर। अब दूसरा, हाँ, ये नहीं है, Abraham Lincoln अपने, ये ले, ये यहाँ ये प्रश्न है मौखिक का। Abraham Lincoln, पहले का उत्तर तो वो लिखित वाला है, ये मौखिक का उत्तर है। Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को, यहाँ तक तो प्रश्न में से लेंगे हम, बेटे को ये बुराई का आसान, बुराई को आसानी से काबू किया जाता है, ये सबक सिखाना चाहते थे। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे इस प्रश्न को अपन? Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को सबक सिखाना चाहते थे, क्या हटा करके पूरा प्रश्न ले लेंगे पहले। Abraham Lincoln जल्दी ही अपने बेटे को सबक सिखाना चाहते थे कि बुराई पर आसानी से काबू किया जा सकता है। ठीक है, ये प्रश्न पेज नंबर 122 की, ये कौन सा सेकंड पैराग्राफ की एक दो तीन चार पांचवी लाइन, बुराई को आसानी से काबू किया जा सकता है, है ना। पूरा प्रश्न ले लेंगे और बुराई को सॉरी, आसानी से काबू किया जा सकता है। पहला प्रश्न है ना, Abraham Lincoln ने कैसे फेल होने को पास होने से बेहतर बताया? ये देखो इसका ये रहा, नकल करके पास होने से फेल हो जाना बेहतर है। इसका उत्तर हम यहाँ था, ये हाँ यहीं पर है। नक, ये Abraham Lincoln ये नकल करके पास होने से फेल होना बेहतर है। पेज नंबर 122 का ही थर्ड पैराग्राफ, ये धूप में गुनगुनाती मक्खियाँ, यहाँ इसी वाली लाइन को छोड़ करके, नहीं ये सेकंड वाली लाइन को, ये Abraham Lincoln नकल हो, केवल Abraham Lincoln लिख देंगे नाम अपन उसमें से, सेकंड प्रश्न में से Abraham Lincoln प्रिया से नकल करके पास होने से फेल होना बेहतर समझते थे, है ना, ठीक है ना। यहाँ पर पेज नंबर 122 की थर्ड पैराग्राफ की सेकंड लाइन, नकल करके पास होने से, यहाँ से लगाएंगे, नकल करके पास होने से फेल होना बेहतर सब, ठीक है। दूसरे का तीसरा, Abraham Lincoln के अनुसार उनके बेटे को कब अडिग रहना चाहिए? उत्तर तीसरा, ये देखो Abraham Lincoln को, उनके बेटे को कब अडिग, Abraham Lincoln के अनुसार उनके बेटे को कब अडिग रहना चाहिए, इसको ढूंढेंगे। ये चाहे सभी लोग उसे, ये प्रश्न नंबर तीन का, चाहे सभी लोग उसे गलत कहें परंतु वह अपने विचारों में पक्का विश्वास रखे और अडिग रहे, ठीक है ना। मौखिक का तीसरा ये है ना, Abraham Lincoln के अनुसार उनके बेटे को कब अडिग रहना चाहिए, यहाँ पर चाहे सभी लोग, चाहे सभी लोग, पेज नंबर 122 में ही सारे आंसर मिल गए हैं आपके। चाहे सभी लोग उसे गलत कहें परंतु वह अपने विचारों में पक्का विश्वास रखे और उन पर अडिग रहे, ठीक है। ये हो गया तीसरा प्रश्न लिख मौखिक का, ठीक है। अब लिखित लिखाते हैं। Abraham Lincoln ने किन पैसे को अधिक मूल्यवान बताया है? Abraham Lincoln ने किन पैसों को अधिक मूल्यवान बताया है? इसका उत्तर ये रहा, मेहनत कर, पेज नंबर 122 की सबसे पहली लाइन, मेहनत करके, यहाँ से मेहनत से कमाया एक पैसा भी बुरे कार्य से मिले पैसों से कहीं अधिक मूल्यवान होता है, यहाँ तक निशान लगाएंगे। 122 में ही पहली लाइन, पेज, पेज नंबर 122 की पहली लाइन के किनारे से मेहनत कर से कमाया एक पैसा भी बुरे कार्य से मिले पैसों से कहीं अधिक मूल्यवान होता है, ठीक है।
दूसरा प्रश्न है, Abraham Lincoln ने अध्यापक से अपने बेटे को किस दुनिया में ले जाने को कहा? अध्याप Abraham Lincoln ने अध्यापक से अपने बेटे को किस दुनिया में ले जाने के लिए कहा? ये देखो, उसे किताबों की दुनिया मनमोहक दुनिया में अवश्य ले जाएँ। साथ साथ उसे यहाँ से उसे किताबों की मनमोहक दुनिया में अवश्य ले जाएँ। साथ साथ उसे प्रकृति, देखें ये पूरा है नहीं, केवल इतना ही, ये यहीं तक केवल। Abraham Lincoln ने अपने बेटे को किताबों की मनमोहक दुनिया में ले जाने को कहा। ये उसे यदि संभव हो तो उसे किताबों की मनमोहक दुनिया में अवश्य ले जाएँ, केवल इतना ही, ठीक है। यदि संभव हो तो उसे किताबों की मनमोहक दुनिया में अवश्य ले जाएँ, ठीक है। दूसरे का, लिखित के दूसरे का। और अब्र, Abraham Lincoln ने प्रकृति की सुंदरता किसे कहा है? तीसरा प्रश्न, Abraham Lincoln ने प्रकृति की सुंदरता किसे कहा है? ये देखो, ये Abraham Lincoln ने प्रकृति की, ये प्रकृति की सुंदरता जैसे नीले आसमान में, यहाँ से प्रकृति की सुंदरता यहाँ से लगाएँगे, हम्म, या फिर नीले आसमान में उड़ते आज़ाद पंछी, Sunahari Dhoop में गुनगुनाती मधुमक्खियाँ और पहाड़ों की ढलानों ढलानों पर खिलखिलाते जंगली फूलों की हँसी को प्रकृति की सुंदरता कहा है। यहाँ से लिखेंगे, हैं, देखो नीले आसमान, यहाँ से लगाएँगे, नीले आसमान में उड़ते आज़ाद पंछी, Sunahari Dhoop में गुनगुनाती मधुमक्खियाँ और पहाड़ों की ढलानों पर खिलखिलाते जंगली फूलों की हँसी को प्रकृति की सुंदरता कहा है। ठीक है, समझ में आ गया ना? या तो यहाँ से ऐसे ले ले सकते हैं, Abraham Lincoln ने यहाँ से तो ये ले लिया, उसके बाद ये नीले आसमान में उड़ते आज़ाद पंछी से लेकर के की हँसी को प्रकृति की सुंदरता कहा है। इस तरह से लिखना है, ठीक है। प्रश्न में से भी लेना उत्तर। आगे Abraham Lincoln ले लेंगे, फिर पूरा उसमें से ले लेंगे और फिर ये में प्रकृति की सुंदरता कहा है। हम्म, अब प्रश्न नंबर चार है, Abraham Lincoln को, लिंकन अपने बेटे का व्यवहार कैसा चाहते थे? Abraham Lincoln अपने बेटे का व्यवहार कैसा चाहते थे? हम्म, और ये देखो, वह भले लोगों के साथ नेक व्यवहार करे और बुरे लोगों को सबक सिखाए। ये यहाँ से, वह यहाँ पर है ना, यहाँ से वह भले लोगों के साथ नेक व्यवहार करे और बुरे लोगों को सबक सिखाए। कैसा व्यवहार चाहते थे? इसका उत्तर यही है। एक पेज नंबर 122 में ही सारा सारा आपको चैप्टर ही मिल गया, है ना। तो यहीं यहीं पर लें, पेज वन ट्वेंटी टू का सेकंड सेकंड लास्ट पैराग्राफ है ना, उसकी अंतिम लाइन, वह भले लोगों के साथ नेक व्यवहार करे और बुरे लोगों को सबक सिखाए। ठीक है, अब है, अब माता पिता अपने बच्चों को अच्छी बातें क्यों सिखाना चाहते हैं? माता पिता अपने बच्चों को अच्छी बातें क्यों सिखाना चाहते हैं? हम्म, ये इसको अपने से लिखना पड़ेगा। लिखेंगे आप लोग, लिखेंगे माता पिता भला मनुष्य बनने के लिए, भला आदमी बनने के लिए अपने बच्चों को अब अच्छी बातें, अच्छी अच्छी बातें सिखाना चाहते हैं। ठीक है ना, भला मनुष्य बनने के लिए अच्छी बातें सिखाना चाहते हैं। ठीक है, अब सही शब्दों से वाक्य पूरे करो, केवल खाली स्थान भरना इनमें से छांट के। सभी व्यक्ति बुद्धिमान नहीं होते, वीर नहीं होते, न्यायप्रिय नहीं होते। तो इसमें न्यायप्रिय दे रखा तो अपन लोग न्यायप्रिय ही लिख देंगे ना। सभी व्यक्ति न्यायप्रिय नहीं होते, आप वीर भी लिख देंगे, बुद्धिमान भी लिख देंगे तो कुछ गलत नहीं होगा इसमें, तीनों में से कुछ भी भर सकते हैं। मुझे पता है कि इसमें लगेगा, धन लगेगा, समय लगेगा, प्रयास लगेगा, तो समय लगेगा है इनके हिसाब से, तो इसमें आप न्यायप्रिय लिखने लिखेंगे, इसमें समय लगेगा। हम्म तीसरा है उसे हार हारना सिखाएं और जीत में खुश होना भी सिखाएं। जीत, ठीक है, जीत भरेंगे। वह अपने दिमाग की ताकत के बलबूते बलबूते पर भरपूर भरपूर कमाई करे। वह अपने दिमाग की ताकत पर नहीं, शरीर की ताकत के बलबूते पर, वह अपने शरीर की ताकत के बलबूते पर भरपूर कमाई करे। ये वह अपने शरीर, शरीर लिखेंगे तो ये शरीर की ताकत के बलबूते पर भरपूर कमाई करे। ठीक है, शरीर। और मैंने अपने पत्र, पत्र लिखा था मैंने, तो पत्र में मैंने अपने पत्र में बहुत कुछ लिखा है। ठीक है, तो पहले में न्यायप्रिय, दूसरे में समय, तीसरे में जीत, चौथे में शरीर और पांचवें में पत्र। ठीक है, अब जो शब्द दो पदों या वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? योजक कहते हैं, योज जोड़ने वाले शब्दों को। तो सही योजक शब्द भर के वाक्य पूरे करें, अपने से ही लगाना है। यदि संभव हो तो उसे किताबों की दुनिया में लाएं, उसमें दे रखा ना सेंटेंस, तो यहाँ पहला योजक क्या भरेंगे? यदि। हम्म हो सके तो उसे राग द्वेष से दूर रखें। तो उसे हारना सिखाएँ और जीत में खुश होना भी सिखाएँ। जी, और चाहे लोग उसे गलत कहें, परंतु वह अपने विचारों में पक्का विश्वास रखे। परंतु तो पहले में यदि, दूसरे में तो, तीसरे में और और अंतिम में परंतु। ठीक है? अच्छा ये शब्द दे रखे हैं, ये देखो, ये दे रखे हैं, इनमें से छांटना है। अब वचन बदलो, ये तो वचन तो बदलना आते हैं आपको। बच्चा एक वचन है तो इसके बच्चे, किताब का किताबें, बच्चे नहीं होगा लेकिन ये बिंदी नहीं लगेगी इसमें। बच्चा का बच्चे होंगे, किताब का किताबें। यदि एक एक बच्चा है तो बच्चा बोलेंगे, चार हैं तो क्या बोलेंगे हम, बच्चे। पर एक किताब है और यदि चार किताब हैं तो क्या बोलेंगे, किताबें, बिंदी भी लगेगी ये, है ना। भेड़ भेड़ें हैं, वैसे भेड़ का भेड़ भी रहता है, दो भेड़ चार भेड़, भेड़ें भेड़ें कर लीजिए आप, भेड़ें, बिंदी लगाकर भेड़ें। रास्ता का रास्ते, गड्डी का गड्डियाँ, यहाँ लिखेंगे ये छोटी की मात्रा बन जाएगी और यहाँ ये दोनों डी को लेकर के डा को लेकर के ऐसे छोटी की मात्रा, और यहाँ ये गलत लिखा इसमें ऐसे दूसरे डा को भी लेंगे इसी में, जैसे ये गा है ना, गा के बाद छोटी की मात्रा लगेगी, फिर डा आधा, फिर डा, फिर यहाँ गड्डियाँ, जातियाँ, छोटी की मात्रा बन जाएगा, जात, जाति यहाँ, यहाँ लग जाएगा। बेटा का बेटे, बात का बातें, बिंदी लगेगी। ठीक है। काल के तीनों भेदों के दो दो वाक्य लिखो। जैसे भूतकाल, मैं कल बाजार गया था, हैं, कल कल राजा आया था, है ना। वर्तमान काल, मैं खाना खा रहा हूँ, हम दोनों खेल रहे हैं। ठीक है। भविष्य काल, मैं कल खेलने जाऊँगा, मैं कल बाजार जाऊँगा, कल अंकल आएंगे, ऐसे कुछ भी लिख सकते हैं। भविष्य काल दो दो वाक्य लिखना है। और भाववाचक संज्ञा, मधुरता से विशेषण बनाओ, मधुर, ये भाववाचक संज्ञा तो इसका मधुरता का मधुर, ईमानदारी का ईमान, चतुराई का चतुर, सरलता का सरल, कुशलता का कुशल, सभ्यता का सभ्य। इस तरह से ये पाठ आपका पूरा हुआ। ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, ये सब तो हमने करा ही दिया आपको, इसमें नहीं करना है, केवल क्वेश्चन आंसर लिखना है और ये वो शब्दार्थ लिखना है केवल। छोटी सी पिक्चर बनाना तो बना लेना और यही होमवर्क है अपना। आपका क्या है, मौखिक और लिखित क्वेश्चन आंसर लिखने हैं और शब्दार्थ लिखने हैं, ठीक है। ये आपका, और साथ साथ में याद भी करते जाना है, है ना बेटा। नेक्स्ट मंथ में अपना एग्ज़ाम है, फर्स्ट वीक में, मार्च के फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम है, ओके ना। अभी हमको व्याकरण पढ़ेंगे, फिर उसके बाद रिवीजन कराएंगे, तो आपको इसके साथ साथ में लर्न भी करते जाना है। Okay, good day.